Hey class eight students, exercise 6.3 question number three. इसमें बच्चों आपको दो नंबर्स गिवन है, इनका स्क्वायर रूट फाइंड आउट करना है रिपीटेड सब्ट्रैक्शन मेथड से। तो इसमें बच्चों आपको जो नंबर गिवन है उसमें से आपको ऑड नंबर जो है वो माइनस करते जा, जाने हैं। अब जो आंसर आएगा, जैसे हंड्रेड में से वन माइनस किया नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन में से थ्री माइनस किया नाइन्टी सिक्स, जो आंसर आएगा उसमें से ऑड नंबर जो है सीक्वेंस में माइनस करते जाना है जब तक जीरो नहीं आ जाता। उसके बाद आपको काउंट करना है कि आपने कितने स्टेप्स में इसको माइनस जो है वो किया है, कब तक जीरो आया है। तो हमने इसको काउंट किया तो आया टेन, तो हंड्रेड का स्क्वायर रूट जो है वो टेन होता है। इसी तरह इसमें किया मैंने वन सिक्सटी नाइन में वन थ्री फाइव, इस तरह माइनस करते गए और 169 का स्क्वायर रूट क्या आया बच्चों, थर्टीन। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। फुल वीडियो देखनी है तो चैनल पर अपलोडेड है, कमेंट में उसका लिंक है, प्लीज देख लीजिए। Thank you.